हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। एक सब्सक्राइबर की थोड़ी सी कंप्लेन थी कि वॉइस थोड़ी सी धीरे आती है। I hope इस वीडियो में आपको जो वॉइस है वो प्रॉपर आ रही होगी। तो आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे Yes Bank के बारे में। एक इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आई है Yes Bank और जो डिश टीवी का डिस्प्यूट चल रहा है उससे रिलेटेड, वो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा और जानेंगे कि आखिर जो न्यूज़ है वो Yes Bank के लिए पॉजिटिव है या फिर डिश टीवी के लिए, और अगर नेगेटिव बनती है Yes Bank के लिए तो फिर उसका कितना इंपैक्ट पड़ेगा। साथ के साथ दो ऐसे स्टॉक के बारे में भी बात करेंगे जो कि आपको corporate action in terms of bonus and dividend दिखाने वाले हैं। तो टाइमली आप उसमें अगर बाइंग कर लोगे तो आपको वहां पे कॉर्पोरेट एक्शन का बेनिफिट मिल जाएगा। वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिए सो that आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रॉपरली पता लग जाए। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। सबसे पहले बात करते हैं आज के दिन के सिनेरियो के बारे में जो कि Yes Bank में देखने को मिला। तो आज Yes Bank फिर से वही, मैंने कल आपको कुछ लेवल्स बताए थे और वो लेवल्स जब तक क्रॉस नहीं होंगे तब तक आपको यही मूवमेंट देखने को मिलता रहेगा। इस वीडियो के बाद आ, मैं आपसे यही रिक्वेस्ट कर सकता हूं कि वो वीडियो आप जाके देख लेना Yes Bank वाली, उसमें मैंने कुछ लेवल्स बताए हैं, वही पार्ट भी अगर आप देख लोगे ना तो भी आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। पंद्रह रुपये पचानवे पैसे पर आज की क्लोजिंग है और पॉइंट सिक्स थ्री परसेंट के आसपास का अपसाइड मूवमेंट है। पंद्रह रुपये नब्बे पैसे पर ओपन हुआ था, सोलह रुपये पंद्रह पैसे तक गया भी था स्टार्टिंग में ही, लेकिन उसके बाद फिर से सिनेरियो खराब हुआ और वहीं के वहीं मूवमेंट जो है वो आपको देखने को मिल गया। पिछला अगर हम यहाँ पे एक महीना देखें, चार परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स जरूर नज़र आते हैं, लेकिन पिछले छः महीने में छः परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स आपको नज़र आते हैं। यानी कि ओवरऑल चीज़ें जो है वो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी तो नज़र नहीं आई है। इवन एक्सपेक्टेशंस ये थी कि क्वार्टर फोर के बाद जो परफॉर्मेंस रहेगा Yes Bank का वो काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। डायरेक्टली न्यूज़ पर लेकर चलता हूँ। आप यहाँ पर देखो तो बताया गया है कि share holders of the Dish TV seek removal of two directors, यानी कि जो डिश टीवी के शेयर होल्डर्स हैं वो यहाँ से चाह रहे हैं कि जो डायरेक्टर्स हैं उनमें से दो डायरेक्टर्स को हटा दिया जाए। पूरी न्यूज़ को अगर हम यहाँ पे कवर करें तो आप देखो कि Dish TV is largest share holder Yes Bank which has 24% stake and the promoters family led by former chairman Jawaharlal Goyal are engaged in legal dispute over the board representation. यानी कि यहाँ पे डिश टीवी के अंदर जो सबसे बड़ा स्टेक होल्डर है Yes Bank, और यहाँ पे जो इनके फॉर्मर चेयरमैन है डिश टीवी के मिस्टर जवाहरलाल गोयल, इनके बीच में डिस्प्यूट है।
Minority share holders Yes Bank के, इन्होंने बोला है कि कंपनी के लिए एक यहाँ पे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग बुलाई जाए, यानी कि ईजीएम बुलाई जाए, और उसमें क्या होगा कि जो शेयर होल्डर्स हैं वो रिक्वेस्ट करें और यहाँ से जो दो डायरेक्टर्स हैं उनको रिमूव किया जाए। और यहाँ पे जैसे कि आप आगे पढ़ पा रहे होगे कि जो पर्पस रहेगा इस प्रपोज्ड ईजीएम का, वो रिकंस्टिट्यूशन ऑफ बोर्ड है, यानी कि बोर्ड को फिर से बनाना है, जिसमें दो long term directors Shankar Agarwal और रश्मि अग्रवाल, इन दोनों को हटाने की जो मांग है वो करी जा रही है। अब आपको पता ही है कि यहाँ पे जो सबसे बड़े लार्जेस्ट शेयर होल्डर की लिस्ट में जो आते हैं वो yes bank है, तो उनके अप्रूवल के बिना तो चीज़ें यहाँ पे हो नहीं सकती। दिसंबर में भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या हुआ था कि जो शेयर होल्डर्स थे उन्होंने एक जो प्रपोजल आया था जिसमें जो ऑडिटेड स्टेटमेंट और consolidated financial statement for the financial year 2021 and 22 general annual general meeting में जो यहाँ पे पेश किया गया था वो रिजेक्ट कर दिया था। और वहीं अगर आप देखोगे तो दिसंबर में ही Yes bank ने भी अगर आप देखते हो तो जेसी फ्लावर को जो अपना एनपी बैड लोन्स थे वो ट्रांसफ़र करे थे करीबन अड़तालीस हज़ार करोड़ वाले। ठीक है, तो यानी कि अगर आप देखोगे तो अभी यहाँ पे ईजीएम की मांग करी जा रही है। अब वो तो देखना बाकी होगा कि उसका ईजीएम यहाँ पे होगी भी या फिर नहीं होगी, और अगर होती भी है तो क्या इन डायरेक्टर्स को हटाया जाएगा भी या फिर नहीं, और हटाया जाएगा तो फिर कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद रहने वाला है इन दोनों ही कंपनीज़ के लिए। एक और डेटा मैं आपको दिखाता हूँ जो कि थोड़ा सा नेगेटिव बन जाता है Yes bank के लिए, वो ये है कि म्यूचुअल फंड्स का जो भरोसा है वो Yes bank में से अभी काफ़ी हद तक कम हो चुका है। यानी कि दिसंबर क्वार्टर से अगर हम मार्च क्वार्टर से कंपेयर करते हैं तो होल्डिंग जो है बिल्कुल ख़त्म ही कर दी है एक टाइप से, पॉइंट फोर सेवन परसेंटेज से पॉइंट वन टू परसेंट कर दी है, जिसमें अगर आप देखोगे तो काफ़ी हद तक जो है वो चीज़ें ख़राब हुई हैं। इवन दिसंबर 2021 में करीबन पॉइंट फाइव सेवन परसेंट की होल्डिंग्स बनी थी, लेकिन अब तो बिल्कुल ही ख़त्म सी ही होल्डिंग देखने को मिलती है, जिसमें से टॉप पाँच अगर हम होल्डिंग्स के बारे में बात करें, जिसमें टॉप थ्री होल्डिंग्स जो निकल के आती है म्यूचुअल फंड हाउसेज वो हैं Axis growth opportunity fund, total portfolio का वेटेज है point one nine percent, Motilal Oswal Nifty mid cap one fifty index fund, total portfolio weightage है 1.11% और Nippon India mid cap 150 index fund 1.12% का यहाँ पे अगर आप देखोगे तो वेटेज नज़र आता है। यानी कि म्यूचुअल फंड हाउसेस तो उतने ज़्यादा इस पे बुलिश नज़र नहीं आ रहे हैं, लेकिन अपनी होल्डिंग्स को काफ़ी हद तक कम करते हुए नज़र आए। लेकिन जो बुलिश नज़र आ रहे हैं वो है F I Is. F I Is की अभी भी होल्डिंग अगर आप देखोगे तो 23% से ज़्यादा है Yes bank के अंदर। और एक अभी न्यूज़ भी निकल के आई थी जो कि मैंने कवर की थी ऑलरेडी वीडियोज़ में, जिसमें अगर आप देखोगे तो बताया गया था कि जो इनफ्लो हुआ है एफ I Is का, उसमें अगर आप देखो तो Yes bank का नाम ना आपको टॉप थ्री की लिस्ट में नज़र आ जाता है, जिसमें Yes Bank, कोटक बैंक और जोमेटो जैसी कंपनीज थी। और जबकि बहुत बड़ी-बड़ी बैंक जो इंडिया की हैं उनमें आउटफ्लो आपको देखने को मिला था। यानी कि अगर आप देखोगे तो एफ I तो काफ़ी ज़्यादा बुलिश नज़र आ रहे हैं, लेकिन वहीं अगर आप देखते हो तो जो म्यूचुअल फंड हाउसेज हैं वो उतने ज़्यादा बुलिश नज़र नहीं आ रहे। तो ये है पूरी कहानी Yes Bank की। अभी तक जितनी भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन थी उन सारी चीज़ों को कवर करने के बाद अब आप मुझे कमेंट में बताइए कि आपको क्या लगता है यहाँ से सिचुएशन जो है वो कैसी रहने वाली है। बाकी हम यहाँ पे बात करें एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि आपको बोनस के साथ साथ डिविडेंड भी दिखाने वाला है, तो कंपनी का नाम निकल के आता है कांसाई नेरोलैक पेंट्स लिमिटेड। इनके क्वार्टर फोर के जो नंबर्स आए थे बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन थे, जिसमें 401 परसेंट का जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो रिपोर्ट किया है। अब कंपनी ने इतनी बेहतरीन जब प्रॉफिट हुई तो यहाँ पे 270 परसेंट का डिविडेंड दिया, यानी कि दो रुपये सत्तर पैसे का डिविडेंड दिया और यहाँ पे वन रेशो टू का जो बोनस है वो देखने को मिला है। अब ये शेयर अभी 400 की रेंज में मूव कर रहा है, लेकिन यहाँ से H D F C securities ने जो टारगेट दिए हैं वो पाँच सौ रुपये के दिए हैं। यानी कि देखो फाइनेंशियल्स बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो गए, टारगेट बहुत ज़्यादा अच्छे आ गए शॉर्ट टर्म के। प्लस अगर आप यहाँ पे देखते हो तो कॉर्पोरेट एक्शन एक ही बारी में दो कॉर्पोरेट एक्शन दिखा दिए, यानी कि सारी चीज़ें शॉर्ट टर्म के हिसाब से बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट नज़र आती है, काफ़ी अच्छी नज़र आती है। अब आप मुझे कमेंट में बताइए कि क्या आप नेरोलैक पेंट में अपनी पोजीशन बनाओगे टारगेट के लिए या फिर बोनस और डिविडेंड के लिए। बाकी फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।